Hello friends, R M S online classes में आपका स्वागत है। हम जो है फिजिक्स चल रहा था class 10th का, जिसमें कि आप लोग को प्रकाश का जितना भी ऑब्जेक्टिव था वो बता चुके थे ना। आज जो है प्रकाश का परावर्तन फर्स्ट चैप्टर जो है, इसमें आप लोग को लघुत्तरीय प्रश्न बताएँगे, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। जितना भी क्वेश्चन बैंक का है 2011 से लेकर हम बता चुके हैं आप लोग को, 2011 से लेकर 2023 तक class 10th में जितना भी ऑब्जेक्टिव पूछा गया है टोटल हम लेके आए हैं। तो इसको जो है आप लोग ध्यान दीजिएगा, जो जो पूछा जाता है वही सब लेके आए हैं, ध्यान रखना। पहला क्वेश्चन है किरण पुंज किसे कहते हैं, यह कितने प्रकार के होते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, किरण पुंज किसे कहते हैं या कितने प्रकार के होते हैं। किरणों के समूह को किरण पुंज कहते हैं, ये तो आप लोग जानते हैं। किरण यानी प्रकाश का जो किरण निकलता है उसी के समूह को क्या कहते हैं, किरण पुंज। यह कितने, यह मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। पहला कौन सा है, अपसारी, दूसरा है समांतर, तीसरा है अभिसारी, ठीक है। इसको याद रखना है, इतना ही लिखना है, ठीक है। ये दो नंबर का क्वेश्चन है, दो नंबर सब ऑब्जेक्टिव है। अगला है पारदर्शी पदार्थ किसे कहते हैं। वे पदार्थ जिनसे होकर प्रकाश आसानी से पार कर जाता है उसे पारदर्शी पदार्थ कहते हैं। जैसे कांच, वायु, जल, इस सबसे जो है इसी को क्या कहते हैं, पारदर्शी पदार्थ कहते हैं। यानी कि जिससे आर पार हो जाता है, पारदर्शी मतलब आर पार हो जाना प्रकाश। अगला है पारभासी। अगला क्या है, पारभासी। वे पदार्थ जिनसे होकर प्रकाश की किरणें पूर्ण रूप से पार नहीं होता है, पारभासी में नहीं होगा, ठीक है, यानी कि पूर्ण रूप से नहीं होगा, हल्का फुल्का होगा, जिसी को क्या कहते हैं, पारभासी पदार्थ कहते हैं। उसको क्या कहते हैं, पारभासी। यहाँ पारदर्शी था। अगला क्या है, वे पदार्थ जिनसे होकर प्रकाश की किरणें पूर्ण रूप से पार नहीं होती है, यहाँ पर नहीं लिख दिए हैं, हो उसे पारभासी, पूर्ण रूप से यानी हल्का फुल्का हो उसे पारभासी पदार्थ कहते हैं। जैसे दूध, रक्त, आँख की पलक, आँख की पलक थोड़ा सा मुड़िएगा देखिएगा पता चल जाएगा, ठीक है। अगला है अपारदर्शी पदार्थ। अपारदर्शी में तो होगा ही नहीं इसमें कुछ भी। वे पदार्थ जिनसे होकर प्रकाश की किरणें पार नहीं हो, यानी एक तरह से जैसे कि कागज, जैसे कि मिट्टी, इस सबसे, टेबल, इस सबसे नहीं होगा। इस तरह से पारदर्शी अपारदर्शी पदार्थ हो गया, ठीक है। तो इस तरह से अपारदर्शी पदार्थ कहते हैं। अगला जो है, अगला आप लोग ध्यान दीजिएगा, तीसरा क्वेश्चन, ये दूसरा हो गया। अब तीसरा क्वेश्चन देखिए, तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, प्रकाश का परावर्तन किसे कहते हैं। देखिए, प्रकाश के किसी वस्तु से टकराकर वापस उसी माध्यम में लौटने की क्रिया को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, इस ऑब्जेक्टिव क्या है, ये सब्जेक्टिव है, दो नंबर का पूछेगा ही, ये सब यही सब क्वेश्चन तो आइबे करता है और आना ही यही सब क्वेश्चन। प्रकाश का परावर्तन किसे कहते हैं, प्रकाश के किसी वस्तु से टकराकर वापस उसी माध्यम में लौटने की क्रिया को क्या कहते हैं, प्रकाश का परावर्तन के। प्रकाश के परावर्तन के जानते हैं नियम, कितना नियम है, दो।
जानते होंगे प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम है? दो। पहला है प्रकाश के परावर्तन के दो नियम है, यहाँ पर याद रखना आप लोग को। प्रकाश के परावर्तन कितने नियम है? दो। पहला क्या है? आपतित किरण, परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पर खींची गई अभिलंब तीनों एक ही समतल में होता है, ठीक है। और यहाँ पर दूसरा क्या है? आपतन कोण बराबर क्या होता है? परावर्तन कोण। आपतन कोण बराबर क्या होता है? परावर्तन कोण, ठीक है। इसको याद रखना है, इतना सा लिखना है, दो नंबर मिल जाएगा। बहुत आसान सा ऑब्जेक्ट सब्जेक्टिव भी पूछता है। प्रतिबिंब किसे कहते हैं या कितने प्रकार के होते हैं? देखिए प्रतिबिंब किसी बिंदु स्रोत से आती प्रकाश की किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु पर मिलती है या जिस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है उसे उस बिंदु स्रोत का क्या कहते हैं? प्रतिबिंब कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? प्रतिबिंब करते हैं। इसको लिखना है, याद कर लीजिए अच्छा से। और प्रतिबिंब याद रखना है कितना प्रकार का होता है? दो, एक वास्तविक और दूसरा काल्पनिक। वास्तविक प्रतिबिंब और दूसरा काल्पनिक, या इसी को क्या बोलते हैं? आभासी भी बोलते हैं। अगला है समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब की विशेषता को लिखे। समतल दर्पण के द्वारा बनने वाली प्रतिबिंब की विशेषताएं निम्नलिखित है। समतल दर्पण में जानते हैं बहुत सारा विशेषता है, जिसमें चार पॉइंट लिए हैं। देखिए इसी चार पॉइंट लिख देना। प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है, समतल दर्पण में क्या बनता है? दर्पण के पीछे जस्ट। प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर होता है। क्या होता है? बराबर होता है। प्रतिबिंब पार्श्विक रूप से उल्टा, पार्श्विक मतलब जैसे कि चम्मच सब में जो होता है, जैसे चम्मच से इस तरह से पार्श्विक उल्टा हो जाता है। अगला जो है प्रतिबिंब उतना ही पीछे बनता है जितना वस्तु आगे होता है। जितना आगे होता है उतना ही दूरी पर, यानी कि वस्तु दूरी और प्रतिबिंब की दूरी दोनों क्या होता है? बराबर होता है। तीन सेंटीमीटर का वस्तु है तो प्रतिबिंब जो है उसके तीन सेंटीमीटर पीछे जो है बनेगा दर्पण से। कौन सा दर्पण में? समतल दर्पण में, ठीक है। इस चार पॉइंट को लिख देना है आप लोग को, ठीक। अगला देखिए गोलीय दर्पण किसे कहते हैं या कितने प्रकार के होते हैं? गोलीय दर्पण उस दर्पण को कहते हैं जिसका परावर्तक सतह किसी खोखले गोले का क्या होता है? भाग होता है। ये तो याद ही होगा आप लोग को, बहुत याद हो किए होंगे इस तरह से, लेकिन एक बार रिवीजन कर लीजिएगा, अच्छा से याद हो जाएगा। देख लीजिए अच्छा से, थोड़ा सा वीडियो को भी शेयर किया कीजिए, ठीक है, और सब स्टूडेंट को बताइए। यह मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण। उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण, ठीक है। अवतल दर्पण किसे कहते हैं, इनके उपयोग को लिखें। अवतल दर्पण का जो है किसे कहते हैं इसका उपयोग, वैसा गोलीय दर्पण जिसका परावर्तक सतह अंदर की ओर धंसा हो। जानते हैं आप लोग, वैसा गोलीय दर्पण जिसका परावर्तक सतह अंदर की ओर धंसा हो उसे अवतल दर्पण कहते हैं। उसे कौन कौन सा दर्पण कहते हैं? अवतल दर्पण। इसका उपयोग दाढ़ी बनाने में करते हैं, जानते हैं, बता चुके हैं ऑब्जेक्टिव। इसमें टॉर्च में किया जाता है, वाहनों के हेडलाइट में, में किया जाता है, ठीक है। उत्तल दर्पण, अगला है उत्तल दर्पण किसे कहते हैं, इनका उपयोग वैसा गोलीय दर्पण जिसका परावर्तक सतह बाहरी बाहर की ओर उभरा हो, जिसका परावर्तक सतह क्या हो, बाहर की ओर उभरा हो, उसको कौन सा दर्पण? उत्तल दर्पण कहते हैं। उसको कौन सा दर्पण कहते हैं? उत्तल दर्पण कहते हैं, ठीक है। इसका उपयोग गाड़ी के पश्च दर्पण के रूप में किया जाता है, यानी पीछे देखने के लिए कौन सा दर्पण, गाड़ी के सामने यानी साइड मिरर में किया जाता है, कौन सा? उत्तल दर्पण, ठीक है। तो इस प्रकार से नौ क्वेश्चन देख चुके हैं। अब दसवां देखिए क्या कहता है, दसवां नंबर सब्जेक्टिव देखिए।
आवर्धन किसे कहते हैं? प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु की ऊंचाई के अनुपात को क्या कहते हैं? आवर्धन। ठीक है, प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु की ऊंचाई के अनुपात को ही क्या कहते हैं? आवर्धन कहते हैं। यह मात्रक विहीन होता है। आवर्धन जो है मात्रक विहीन, इसका मात्रक नहीं होता है। गोलीय दर्पण की फोकस दूरी और उसकी वक्रता त्रिज्या में संबंध जानते हैं, एफ बराबर आर बाई टू वही है। गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की क्या होती है? आधी होती है, यानी एफ बराबर क्या होता है? R, R by two, F बराबर आर बाई टू, एफ यानी फोकस दूरी, आर, आर क्या हुआ? वक्रता त्रिज्या बाई टू। अगला चैप्टर आ गया आपका प्रकाश का अपवर्तन। प्रकाश का अपवर्तन किसे कहते हैं? प्रकाश की किरणों के एक पारदर्शी माध्यम से दूसरे पारदर्शी माध्यम में जाने पर दिशा में परिवर्तन की क्रिया को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। याद रखना, इस डिफिनेशन को यही पूछता है, प्रकाश का अपवर्तन किसे कहते हैं पूछेगा तो लिखना प्रकाश की किरणों की एक पारदर्शी माध्यम से दूसरे पारदर्शी माध्यम में जाने पर दिशा परिवर्तन की क्रिया को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। प्रकाश के अपवर्तन के नियम जानते हैं, दो नियम है इसमें भी, परावर्तन और अपवर्तन में दो दो नियम है। प्रकाश के परावर्तन के दो नियम, पहला है आपतित किरण अपवर्तित किरण एवं आपतन बिंदु पर खींचे गए अभिलंब तीनों एक ही समतल में होते हैं, पहला नियम है, ठीक है। और दूसरा है किन्हीं दो माध्यमों के लिए आपतन कोण की जिया और अपवर्तन कोण की जिया, यानी आपतन कोण की जिया को क्या बोलते हैं? साइन आई, क्या बोलते हैं? साइन आई और साइन आर का अनुपात एक नियतांक, एक कांस्टेंट होता है। इसी को क्या कहते हैं? स्नेल का नियम भी कहा जाता है। इसी को कौन सा नियम? स्नेल का नियम भी कहा जाता है, याद रखना। अगला है प्रिज्म। किसी कोण पर झुके दो समतल पृष्ठों के बीच घिरे किसी पारदर्शक माध्यम को प्रिज्म कहते हैं। यह पांच सतहों से घिरा होता है। प्रिज्म जानते हैं किसी कोण पर झुका हुआ रहता है, दो समतल पृष्ठों के बीच घिरे किसी पारदर्शक माध्यम को प्रिज्म कहते हैं। इसमें कितना सतह होता है? पांच। तो याद रखना, ऑब्जेक्टिव में पूछ देगा प्रिज्म में कितना सतह है टोटल? पांच। अपवर्तनांक किसे कहते हैं? निर्वात में प्रकाश की चाल तथा किसी माध्यम में प्रकाश की चाल के अनुपात, अनुपात को उस माध्यम का अपवर्तनांक कहते हैं, ठीक है। निर्वात में प्रकाश की चाल और क्या कहता है? उस माध्यम में प्रकाश की चाल के अनुपात को उस माध्यम का क्या कहता है? अपवर्तनांक कहते हैं, ठीक है। अगला है लेंस। क्या है लेंस? ये कितने प्रकार का होता है? लेंस पारदर्शक पदार्थ का वह टुकड़ा है जो दो निश्चित ज्यामितीय सतहों से घिरा होता है। लेंस पारदर्शक पदार्थ का वह टुकड़ा है जो, जो दो निश्चित ज्यामितीय सतहों से क्या होता है? घिरा होता है। मुख्यतः लेंस दो प्रकार के होते हैं, उत्तल लेंस और अवतल लेंस। उत्तल लेंस किसे कहते हैं और अवतल लेंस में अंतर थोड़ा सा देख लीजिए, दो चार को अंतर पूछता है, ये क्वेश्चन आता ही है। उत्तल लेंस और अवतल लेंस में अंतर देखिए, पहला यहाँ पर अंतर लिखना है, यह लेंस किनारे की अपेक्षा बीच में क्या होता है? मोटा होता है। कौन सा लेंस? उत्तल लेंस। यह लेंस किनारे की अपेक्षा बीच में पतला होता है। कौन सा लेंस? अवतल लेंस, ठीक है। इधर उत्तल लिखे हैं, इधर क्या लिखे हैं? अवतल।
यह किसी वस्तु का वास्तविक या किसी वस्तु का वास्तविक एवं काल्पनिक दोनों प्रतिबिंब बनाता है। कौन सा लेंस? उत्तल लेंस। या और यहाँ पर जो है अवतल लेंस में लिखना है, या किसी वस्तु का केवल आभासी प्रतिबिंब बनाता है, केवल आभासी प्रतिबिंब बनाता है, ठीक है, तो इसको याद रखना है। तो इस प्रकार से इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आप लोग के लिए नेक्स्ट नेक्स्ट चैप्टर लेके आएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।